हेलो एवरीवन, अगर आप अपनी Gmail account का पासवर्ड भूल गए हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप Gmail account का पासवर्ड फॉरगेट कैसे कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने अपनी जो जिस Gmail ID का आपको पासवर्ड फॉरगेट करना है वो यहाँ पे डाल देनी है। आईडी डालने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हो, जैसे आप यहाँ पे इसका पासवर्ड भूल गए हैं तो हमें यहाँ से इसको फॉरगेट करना है। तो फॉरगेट करने के लिए हमें नीचे ऑप्शन मिलेगा फॉरगेट पासवर्ड, हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करना है, जिस जिस मोबाइल नंबर से हमने Gmail account बनाया हुआ है उसको फिल करने के बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, टैक्स और कॉल का। आप उस नंबर पे कॉल करके भी वेरीफाई करवा सकते हैं और टैक्स पे ओटीपी लेकर भी। तो मैं यहाँ पे टैक्स पे क्लिक कर देता हूँ, जिससे मेरे मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी चला जाएगा। तो ये देखिए ओटीपी आ चुका है, वो अपने आप ही फिल हो चुका है यहाँ पे। तो अब यहाँ पे जो आपने न्यू पासवर्ड रखना है उसका ऑप्शन आएगा। आपको यहाँ पे क्रिएट पासवर्ड में आपको न्यू पासवर्ड अपना डाल देना है। जैसे मैं डाल देता हूँ। ये पासवर्ड डालने के बाद आपको नीचे कंफर्म पे क्लिक करके आपको दोबारा फिर वही पासवर्ड डाल देना है। पासवर्ड डालने के बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा सेव पासवर्ड, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। आपको यहाँ से I agree पे क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे अभी प्रोसेसिंग चल रही है। ये देखिए हमारी जो Gmail account है वो खुल गई है। यहाँ पे हमारा पासवर्ड फॉरगेट हो चुका है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you.